नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में बड़ा एनकाउंटर, सुरक्षा बलों ने पांच नक्सलियों को मार गिराया। झारखंड में बड़ा एनकाउंटर हुआ है। सुरक्षा बलों ने पांच नक्सलियों को मार गिराया है। मारे गए नक्सलियों में एक महिला भी शामिल है। साथ ही सुरक्षा कर्मियों ने दो नक्सलियों को जिंदा भी पकड़ा है। यह मुठभेड़ पश्चिमी सिंहभूम जिले के गुआ इलाके में हुआ है। इलाके में सर्च अभियान चलाया जा रहा है। जानकारी के अनुसार पिछले दो दिनों से सरांडा के जंगल में सीआरपीएफ और पुलिस की टीम संयुक्त सर्च ऑपरेशन चला रही थी। इसी ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। पहले चार नक्सलियों के मारे जाने की पुष्टि हुई है। बाद में पांच नक्सलियों के मारे जाने की खबर सामने आई है। मारे गए नक्सलियों में एक महिला भी शामिल है। बता दें, चाईबासा मुठभेड़ पर आईजी ऑपरेशन एबी होमकर कहा है कि खुफिया जानकारी पर आधारित ऑपरेशन था। एक संयुक्त ऑपरेशन चलाया गया जिसमें Chaibasa police, 209 cobra battalion, Jharkhand Jaguar और सीआरपीएफ की टीमें शामिल थी। इस दौरान सर्च ऑपरेशन माओवादी की ओर से फायरिंग की गई। वहीं गोलीबारी के बाद चार आतंकियों के शव मिले हैं और दो आतंकियों को टीम ने पकड़ लिया है। मौके से सात हथियार भी बरामद किए गए हैं। झारखंड के प्रखंडों में माह के पहले सप्ताह में गुरु गोष्ठी। हर महीने पहले सप्ताह में झारखंड के सरकारी स्कूलों के प्रधानाध्यापकों की गुरु गोष्ठी होगी। यह गुरु गोष्ठी प्रखंड स्तर पर होगी। प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी के मौजूदगी में यह बैठक होगी। इसमें पिछले महीने के rail project, mid day meal, पाठ्यचर्या समेत अन्य विषयों की समीक्षा की जाएगी। इसके लिए झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने एसओपी जारी कर दिया है। जेसीईआरटी के निदेशक आदित्य रंजन ने निर्देश दिया है कि मासिक गुरु गोष्ठी में प्रखंड स्तर के सभी विद्यालयों में प्रधानाध्यापक अनिवार्य रूप से शामिल होंगे। इसमें बीआरसी के सभी पदाधिकारी व कर्मी भी भाग लेंगे। बैठक में एक तारीख से पूर्व की तिथि से एमडीएम की स्थिति की जानकारी ली जाएगी। स्कूल इसको लेकर एसएमएस करता है या नहीं, खाद्यान्न व राशि कितनी है, इसकी समीक्षा की जाएगी। प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के तहत एक महीने में किए गए कार्य प्रधानाध्यापक को बताना होगा। झारखंड में साढ़े चार लाख अबुआ आवास का आवंटन जल्द। चंपाई सरकार बहुत जल्द अबुआ आवास का आवंटन शुरू करने जा रही है। चालू वित्तीय वर्ष में साढ़े चार लाख परिवारों को अबुआ आवास का आवंटन किया जाएगा। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिया है कि पूर्व में स्वीकृत आवेदनों के तहत चालू वित्तीय वर्ष के लिए अबुआ आवास का आवंटन पूरी पारदर्शिता के साथ जल्द शुरू करें। उन्होंने राज्य सरकार के तीन कमरों के अबुआ आवास योजना से स्वच्छ भारत मिशन के शौचालय निर्माण योजना को जोड़ने का निर्देश दिया है। जो अबुआ आवास स्वीकृत हो चुके हैं, वहां इस योजना के तहत शौचालय निर्माण की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। अबुआ आवास योजना राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। करीब आठ लाख प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना केंद्र सरकार से स्वीकृत नहीं होने के बाद राज्य सरकार ने अपने संसाधन से अबुआ आवास योजना की शुरुआत की है।
आज से बदलेगा मौसम, बारिश के साथ वज्रपात का अलर्ट। राजधानी और आसपास के क्षेत्र में सोमवार को हल्के बादल छाए रहे, इससे उमस भरी गर्मी और बढ़ गई है। लोग पसीने से तरबतर रहे। रांची का अधिकतम तापमान उनचालीस पॉइंट दो डिग्री और न्यूनतम तापमान छब्बीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी और आसपास के क्षेत्र में अगले 24 घंटे के दौरान आंशिक बादल छाए रहेंगे। इस दौरान कहीं कहीं तेज हवा और गरज तथा वज्रपात के साथ हल्की बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं राज्य के पलामू क्षेत्र में लू चलने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार बादल छाए रहने के कारण मंगलवार को तापमान में एक दो डिग्री कमी आ सकती है, जबकि न्यूनतम तापमान बढ़ने के पूर्वानुमान से रात में उमस की गर्मी और सताएगी। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार दक्षिणी पूर्वी मानसून की प्रक्रिया अभी स्थित है। अगले चार दिनों तक इसके बिहार और बंगाल के कुछ हिस्सों में प्रवेश करने की संभावना है। इसके बाद ही झारखंड में इसके प्रवेश करने की संभावना बन रही है। पलामू की शराब दुकान से सैंतीस लाख लेकर दो कर्मी फरार। पलामू की शराब दुकान से दो कर्मी सैंतीस लाख इकतालीस हजार छः सौ बासठ रुपये शराब बिक्री का पैसा लेकर फरार हो गए हैं। इस संबंध में सरकारी शराब दुकान का संचालन करने वाले company R K and man power के फील्ड ऑफिसर चैनपुर थाना क्षेत्र के तिलैया के रहने वाले धीरेन्द्र कुमार दुबे ने बिहार के अम्बा निवासी मनीष कुमार सिंह और शाहपुर के सुजीत कुमार के खिलाफ कार्रवाई के लिए मेदिनीनगर शहर थाना में सोमवार को एफआईआर दर्ज कराई है। साहित्य समाज चौक स्थित शराब की दुकान से दोनों ने राशि गमन किया है। मनीष दुकान प्रभारी और सुजीत सहायक था। सात माह से दोनों शराब दुकान संभाल रहे थे। बारह जून को R K and man power company द्वारा कराए गए ऑडिट में पैसे गमन करने का मामला सामने आया। इस साल जनवरी माह से ही ऑडिट होने तक छह माह की अवधि में शराब बिक्री का पैसा दुकान प्रभारी मनीष और सहायक सुजीत ने गायब किया है। देवप्रभा आउटसोर्सिंग में हैवी ब्लास्टिंग का विरोध करने पर फायरिंग। धनबाद के घुंडीह ओपी अंतर्गत मोहरी बांध में संचालित कुजामा कोलियरी की देवप्रभा आउटसोर्सिंग परियोजना की हैवी ब्लास्टिंग का पत्थर एक घर में गिर जाने के बाद सोमवार को जमकर हंगामा हुआ। लोगों ने आउटसोर्सिंग परियोजना का काम बंद कर दिया है। झरिया बलियापुर रोड को बंद कर दिया। वहीं फायरिंग से एक व्यक्ति को गोली लगी है, जिसका इलाज S N M M C H में चल रहा है। घटना की सूचना पर सांसद ढोलू महतो व स्थानीय विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह भी पहुंची है और दोषी पर कार्रवाई की मांग की है। शाम को प्रशासन द्वारा लिखित आश्वासन दिए जाने के बाद धरना समाप्त हुआ। इस संबंध में पीड़ितों ने घनुडीह ओपी में आउटसोर्सिंग निदेशक कुंभनाथ सिंह समेत अन्य पर फायरिंग करने और जाति सूचक शब्द कहने का आरोप लगाते हुए शिकायत की है।
18 से 22 जून तक होगी जैप की क्षेत्रीय खेलकूद प्रतियोगिता। 18 से 22 जून तक Jharkhand सशस्त्र पुलिस जैप क्षेत्रीय खेलकूद प्रतियोगिता 2024 आयोजित की जाएगी। प्रतियोगिता का आयोजन जैप दो टाटी सिलवे के द्वारा किया जाएगा। आयोजन के बारे में जानकारी देते हुए आईपीएस सरोजनी लकड़ा ने कहा है कि प्रतियोगिता का उद्घाटन मंगलवार को दोपहर तीन बजे मुख्य अतिथि जैप डीआईजी मयूर पटेल कन्हैया लाल करेंगे। उन्होंने कहा है कि इस प्रतियोगिता के विभिन्न खेलों में जैप, आईआरबी, एसएसआरबी, एसआईएसएफ के करीब 1500 पुलिसकर्मी, लगभग 50 तकनीकी पदाधिकारी तथा टीम प्रबंधक भाग लेंगे। प्रतियोगिता में football, basketball, badminton, table tennis समेत 22 खेल स्पर्धाओं में पुरुष एवं महिला हिस्सा ले सकेंगे। प्रतियोगिता का आयोजन जैप एक, दो, दस एवं मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स होटवार में किया जाएगा। Jharkhand के किसानों को पीएम मोदी आज देंगे सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पद संभालने के बाद एक्शन में आ गए हैं। पीएम 18 जून को अपने संसदीय क्षेत्र से देश के किसानों को किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त जारी करेंगे। सरकार के इस कदम से Jharkhand के कुल 35 लाख किसानों को फायदा पहुंचेगा। बता दें, पीएम वाराणसी से देश भर के किसानों को बीस हजार करोड़ से अधिक की धनराशि जारी करेंगे। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने 2018 में इस योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये की तीन किस्त जमा होती है। किसानों के सालाना कुल छः हज़ार रुपये इस योजना के तहत मिलते हैं। आज दिल्ली में Jharkhand विधानसभा चुनाव जीतने की रणनीति तय करने जुटेंगे बीजेपी नेता। Jharkhand भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह, महामंत्री आदित्य साहू, प्रदीप वर्मा समेत पूरी टीम मंगलवार को दिल्ली में विधानसभा चुनाव में जीत के लिए बैठक कर रही है। केंद्रीय नेतृत्व ने राज्य के नेताओं को प्रदेश में जीत का ब्लूप्रिंट लेकर बुलाया है। इस महत्वपूर्ण बैठक में नवनियुक्त चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा भी उपस्थित रहेंगे। प्रदेश संगठन प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी के साथ राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष के सामने प्रेजेंटेशन के बाद इस पर विस्तृत चर्चा होगी। वहीं लोकसभा चुनाव में 50 सीटों पर मिली बढ़त को जारी रखते हुए कैसे सीटों को और वोट की संख्या को बढ़ाया जाए, इस पर बैठक में चर्चा होगी। हालाँकि बैठक में आजसू पार्टी से गठबंधन पर चर्चा नहीं होगी। इसमें जयराम महतो को लोकसभा चुनाव में मिले वोट और भाजपा पर इसके असर की समीक्षा हो सकती है। दुमका में हम नहीं बल्कि प्रधानमंत्री मोदी चुनाव हारे सीता सोरेन। दुमका सीट पर चुनाव हारने के बाद पहली बार भाजपा के प्रत्याशी सीता सोरेन ने सोमवार को खास बातचीत करते हुए कहा है कि वह चुनाव हारी नहीं है, बल्कि भाजपा के नेताओं व जिला संगठन ने मिलाकर हराया है।
उन्होंने कहा है कि दुमका में हम नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद चुनाव हार गए हैं। दुमका और जामताड़ा के जिला अध्यक्षों के अलावा पूर्व सांसद सुनील सोरेन, पूर्व मंत्री डॉक्टर लुइस मरांडी, सारठ के विधायक रणधीर सिंह, संताल परगना प्रभारी सह राज्यसभा सांसद प्रदीप वर्मा, जामताड़ा के प्रभारी व पूर्व जिला अध्यक्ष निवास मंडल जैसे बड़े नेताओं ने मिलकर मेरे और पार्टी के साथ गद्दारी की है। उन्होंने कहा है कि चुनाव के दौरान ये लोग खड़े तो मेरे साथ थे, लेकिन काम विरोधी दल का कर रहे थे। सीता सोरेन ने आगे कहा है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक एक सीट पर जीत के लिए पूरी ताकत झोंक रहे थे। इसी कड़ी में वह दुमका में भी जनसभा करने आए थे, लेकिन इसकी लाज भी जिला संगठन व कुछ एक नेताओं ने नहीं रखी है। स्वास्थ्य के मामले में झारखंड में 10 में से 6 परिवारों को आयुष पर विश्वास। राज्य सरकार भले ही चिकित्सा की देसी एवं पारंपरिक पद्धति आयुष को लेकर उदासीन हो, लेकिन यहाँ के लोग इस पद्धति को लेकर काफ़ी जागरूक हैं। इस पारंपरिक चिकित्सा पद्धति के प्रति लोगों में काफ़ी विश्वास भी है। यह बात दूसरी है कि इसकी दवा के उपयोग की बात हो तो आधे से अधिक लोग इसका उपयोग नहीं करते। वहीं केंद्रीय सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के नेशनल सैंपल सर्वे कार्यालय द्वारा कराए गए सर्वे में यह तथ्य सामने आया है कि पिछले दिनों जारी इसकी रिपोर्ट में यह बात सामने आई है कि 10 में से 6 परिवारों को इस चिकित्सा के प्रति पूरा विश्वास भी है। बोकारो में भैंसों की मौत को लेकर पत्थरबाजी, पुलिसकर्मी घायल। बोकारो के सिटी थाना क्षेत्र के विकास नगर भर्रा पुल के पास दो भैंसों की मौत को लेकर सोमवार को दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। पत्थरबाजी में पुलिसकर्मी समेत एक दर्जन लोग घायल हो गए हैं। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। इस दौरान उन पर भी पत्थरबाजी की गई। इसमें कुछ पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं। स्थिति नियंत्रण के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े। बड़ी संख्या में पुलिस मौजूद हैं। बाबूलाल ने कहा, लोकसभा चुनाव में संविधान बदलने का दुष्प्रचार कर जीता इंडिया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान इंडिया गठबंधन ने संविधान बदलने एवं दलितों पिछड़ों का आरक्षण समाप्त किए जाने का दुष्प्रचार किया। इस कारण उसे कुछ सीटों का फायदा हुआ है। इस दौरान उन्होंने चंपई सोरेन सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने लातेहार जिले के कुई गांव में ये बातें कही है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी लातेहार जिले के गारू के कुई गांव पहुंचे। वहां लोकसभा चुनाव 2024 में मनिका विधानसभा क्षेत्र के कुई मतदान केंद्र पर बीजेपी को सर्वाधिक बयासी फीसदी वोट मिले थे। उन्होंने बूथ कमेटी व वोटरों की प्रशंसा की है। सरना धर्म और संस्कृति की रक्षा करना हमारा कर्तव्य, नीलकंठ सिंह मुंडा। खूंटी के विधायक और राज्य के पूर्व ग्रामीण विकास मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा ने कहा है कि गांव को बनाने वाला, विधि व्यवस्था बनाने वाला, पूजा पाठ कराने वाला मुंडा, पाहन और पुजार संगठित होकर रहेंगे तो अपने धर्म और संस्कृति को संजोए रख सकते हैं और समाज को आगे बढ़ा सकते हैं।
विधायक स्थानीय नगर भवन में विधानसभा स्तरीय सरहुल मिलन संचालन समिति द्वारा सोमवार को आयोजित कर्रा, मुरहू और खुट्टी के गांवों के ग्राम प्रधान, पाहन और पुजार के सम्मान में आयोजित समारोह को बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। धन्यवाद।